तो हमने ब्रेड से ये तैयार किए हैं ठंडी आइसक्रीम केक, तो आप इसे मिठाई भी कर सकते हैं। तो इस तरह से बनाएं। आइए बताती हूँ झटपट की किस तरह से हमने इसे तैयार किए हैं। तो आइए देखते हैं वीडियो।
नमस्कार आप सभी को, मैं हूं ज्योति सिन्हा। हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं ब्रेड से बिल्कुल नई रेसिपी बना रही हूं, जिसे shahi tukra भी कह सकते हैं और केक भी कह सकते हैं और आइसक्रीम केक भी कह सकते हैं। तो आइए देखिए वीडियो, और इसे मिठाई भी कह सकते हैं। तो आपको जो इच्छा करे वो कहिए। देखिए कि सिर्फ ये देखिए कि कितने सारे ब्रेड से कुछ बन सकता है। तो आइए आपको बिल्कुल रेसिपी, नई रेसिपी देखें।
ये ब्रेड है, ये देखिए ब्रेड के साइड वाले को मैं काट लेती हूँ। तो इस तरह से साइड वाले को काट लेते हैं, तो आप भी काट लीजिए। ये इस तरह से सभी को काट दिए हैं। ये देखें, चलते हैं बनाने। सबसे पहले पैन को चढ़ाएं गैस पे, गैस ऑन करें, मीडियम रखें। इसमें थोड़ी सी मक्खन आप चाहते हैं तो आप लगाएं, मैं घी लगा रही हूँ। अब ब्रेड को इसमें दोनों साइड से अच्छे से सेक लेते हैं। इस तरह से दूसरे साइड लगा लेते हैं ब्रेड के ऊपर। तो उसे पलट देते हैं, पलट के दूसरे साइड से भी इसे पका लेते हैं। देख कितना अच्छा कलर आया है, गोल्डन कलर। इस तरह से सभी ब्रेड को आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उतने ब्रेड को आप इस तरह से सेक लें। मैं 6 ब्रेड का बना रही हूँ। दूसरे साइड से भी हो चुके हैं, ये देखिए। अब इसे निकाल लेते हैं। इस पे फिर से लगाते हैं घी। अब ब्रेड के ऊपर लगाते हैं।
कुछ लोग इसे तल देते हैं। तलने से क्या होता है कि इसमें इसके अंदर बहुत ज़्यादा आप घी या मक्खन में तल रहे हैं तो उसमें चला जाता है, उससे वो ज़्यादा जब फ्लेवर रहता है घी या मक्खन का तो वो अच्छे नहीं लगते हैं, इसलिए आप इस तरह से बनाएं। दूसरा पैन चढ़ाएं जिसमें चीनी का चाशनी बनाना है हमें। इसमें चीनी डालें, 3/4 कप है। इस कप से आपका जो भी नापने वाला है उससे डालिए आप। हाफ जितना चीनी है उसका हाफ पानी लेंगे बस, और इसे चीनी को बिल्कुल घुलने तक इसे पकाएंगे। इसके तार नहीं बनाने हैं, एक दो तार नहीं बनाने हैं, सिर्फ इसे घुलना चाहिए चीनी। तो चलिए इसे घोलते हैं। अगर आपके पास केसर है तो इसमें केसर डाल सकते हैं और चाहे तो फूड कलर भी डाल सकते हैं। मैं फूड कलर डाल रही हूँ, 2 पिंच डालेंगे बस, काफी है, क्योंकि बच्चों को कलरफुल रहता है तो बहुत पसंद आता है, तो इसलिए आप केसर या फूड कलर डाल सकते हैं। अभी थोड़ी सी और है, अभी इसमें हल्की हल्की सी चीनी, तो इसे और भी थोड़ा पकने देते हैं। तो बिल्कुल इसमें से घुल चुका है चीनी, और ये देखते हैं बिल्कुल चिपचिपा सा होना चाहिए, इसमें कोई तार नहीं बनना चाहिए। तो देखते हैं, तो अभी थोड़ा सा चिपचिपा सा नहीं हुआ है। अब हल्का हल्का ये चिपचिपा सा होना शुरू हो गया है। तो और 1 मिनट इसे अभी और भी पका लेते हैं। हाँ, अब इसमें चिपचिपा सा होने लगा है थोड़ा थोड़ा, देखिए, ये देखिए चिपचिपा सा होने लगा है। तो अब बस अब उतार लेते हैं। पैन चढ़ाएं, इनको गर्म कर लें, इसमें दूध डालें 1 कप,
थोड़ा सा दूध को रख लेंगे और इसे गर्म होने देते हैं। इसमें 2 चम्मच अरारोट डाल लें या कॉर्नफ्लोर है तो वो डालें, तो इसमें डाल लेते हैं। चलिए काफी है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। ये बिल्कुल गुठलियाँ ना हो, लम्स ना बने, इस तरह से इसे बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो इसमें अच्छी तरह से ये मिक्स हो चुका है। इस जगह पे आप इसमें चीनी भी 2 चम्मच आप चीनी डालें, क्योंकि हमने सिरप भी बना रखे हैं चीनी को। और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसमें डालते हैं और इसे अच्छी तरह से पकाते हैं। तो इसे अच्छी तरह से गैस को स्लो रखें और इसे पकाते हैं। तो इस तरह से इसे चलाते रहे। चलाएंगे नहीं तो क्या होगा, नीचे ये बैठ जाएगा और गुठलियां से बन जाएगा। ये गुठली सी नहीं बनना चाहिए। तो इस तरह से हम चलाते रहेंगे इसे। इस जगह पे आप चाहें तो इलायची पाउडर इसमें डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए। हम वेनिला एसेंस डाल रहे हैं 2 से 3 बूंद। ये स्लो है गैस, थोड़ा सा तेज करते हैं, हल्का सा, बिल्कुल मीडियम से कम रखेंगे, क्योंकि इसे चलाते रहना है। अगर चलाएंगे नहीं तो नीचे चिपक जाएगा, इसलिए चलाते रहें। तो इसे देखते हैं ये पका या नहीं। इसे देखने का एक तरीका है, ये आपका सॉस तैयार हुआ है कि नहीं। तो इस तरह से करें तो ये अब पक चुका है। तो हम गैस को बंद करेंगे, क्योंकि ये इतने पे ही रखें, नहीं तो अगर इससे और गाढ़ा करेंगे तो बिल्कुल वो बहुत ज़्यादा सूखने के बाद गाढ़ा हो जाएगा, ठंडा होने के बाद। तो इसलिए इतने पे ही आप उतारें इसे। तो चलिए अब हम इसे गैस बंद कर दिए हैं, इसे ठंडा होने देते हैं। तो चाशनी हमारा ठंडा हो गया था, इसे थोड़ा सा गुनगुना गर्म रखेंगे चाशनी को।
चलिए गर्म हो गया है, अब मैं गैस बंद कर रही हूँ और सॉस को मैं बाउल में रख लेती हूँ, जिससे हमें इजी हो जाए बनाना, रेसिपी तैयार करना इजी हो जाए। तो अब इसे हम सेट करने के लिए रखते हैं। तो ब्रेड ले, ब्रेड के ऊपर ये जो हम चीनी की बनाए हैं चाशनी सिरप, इसे इसके ऊपर अच्छी तरह से कोटिंग कर दें, जिससे अंदर अंदर तक सभी जगह लगा दें। अब इसके ऊपर फिर दूसरा ब्रेड रखें और फिर तीसरा ब्रेड रखें। तो ये हो गया। अब इसके ऊपर ये डाल दें अच्छी तरह से। ये आप साइड में गिरा दें, जो साइड की है ना वहां पे भी अच्छी तरह से ये लग जाएंगे। ये अच्छी तरह से फैला दें। ये अच्छी तरह से हमने डाल दिया। अब आप चाहें तो इसके ऊपर ड्राई फ्रूट थोड़ा डाल दें, जो और भी डेकोरेट हो जाएंगे, देखने में भी अच्छा, खाने में भी उतनी स्वादिष्ट। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो बाकी जो है इसे भी साइड में भी डाल देते हैं और इसे 2 से 3 घंटे के लिए फ्रिज में रख देते हैं सेट होने के लिए। सेट हो चुका है, अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। बहुत अच्छे से सेट हुए हैं, तो इसे हम कट कर लेते हैं। तो ये निकाल के एक को मैंने काट लिए है। इस तरह से आप इसे कह सकते हैं, ये केक कह सकते हैं, आइसक्रीम केक, या आप इसे कहना चाहेंगे झटपट बनने वाली मिठाई कह सकते हैं, केक कह सकते हैं, आपको जो इच्छा करे वो कह लीजिए। और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगी, तो इस तरह से बनाएं और खाएं। और अगर हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you.